वंदे मातरम साथियों, आजकल हम देख रहे हैं हमारे चारों तरफ लोग बीमार होते जा रहे हैं और उनमें बीमारियां इस हद तक बढ़-, बढ़ती जा रही हैं कि जिनको शरीर से निकाल पाना या जिनको ठीक कर पाना काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। ऐसी छोटी-छोटी, अ, बातों से की गड़बड़ी से हमारे शरीर में बीमारियां आने लगी हैं। और ये बी-, छोटी-छोटी बातें हमने सीखी कहाँ से? ये हमारे घर में जो टेलीविज़न आ गया, इसने दूसरे देशों की संस्कृति को उठाकर हमारे घर में परोस दिया और हमने उसको अपने जीवन में आत्मसात कर लिया और यही कारण बन गया कि हम बीमार होते चले गए और बहुत बीमार हो गए। हमारे वैद्यों की टीम जब किसी पेशेंट की चिकित्सा के लिए जब उसकी टेस्टिंग करती है तो पता चलता है कि एक एक व्यक्ति में पचास-पचास बीमारियां, कई ऐसे पेशेंट ऐसे मिले जिनमें एक व्यक्ति में लगभग पचास बीमारियां तो थी ही। और जब उनको चेक किया गया, ठीक से पता किया गया तो मालूम पड़ा कि उन सभी बीमारियों के पीछे मूल कारण सिर्फ एक ही है और वो कारण निकलता है कॉन्स्टिपेशन, पेट की गड़बड़ी। ये पेट की गड़बड़ी या कॉन्स्टिपेशन एक ऐसा कारण बन जाता है जिससे आपके शरीर में बड़ी-बड़ी बीमारियां हो जाती हैं। जैसे कि इससे आपको जोड़ों का दर्द होगा, नींद नहीं आएगी, माइग्रेन की शिकायत हो सकती है, गैस एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। इस तरह के लगभग पचासों रोग हैं जो आपके शरीर में सिर्फ एक कॉन्स्टिपेशन की वजह से हो सकते हैं। हालांकि उस पेशेंट को बताना नहीं पड़ता है, लेकिन जब भी उस पेशेंट को आप पेट साफ़ करने की यानी कि कब्ज़ को ठीक करने की दवा देते हैं तो उसके बाद उसकी दूसरी बीमारियां, जो छोटी-छोटी बीमारियां उसके साथ आई हैं, वो अपने आप ही ठीक हो जाती हैं। जैसे कोई पेशेंट है जिसको जोड़ों में दर्द रहता है तो उसको जब कॉन्स्टिपेशन ठीक करने की औषधि दी जाती है तो उसके साथ ही उसके जोड़ों का दर्द अपने आप ही ठीक हो जाता है। किसी को गठिया की प्रॉब्लम है तो उसको जब पेट साफ़ करने की औषधि दी जाती है तो उससे उसको गठिया में आराम मिल जाती है। पेट साफ़ होते ही माइग्रेन ठीक हो जाता है, पेट साफ़ होते ही सिर दर्द ठीक हो जाता है, पेट साफ़ होते ही नींद अच्छी आने लगती है और पेट साफ़ होते ही आपको पाइल्स की शिकायत या जो बवासीर की शिकायत है वो ठीक होने लग जाती है। तो इस तरह से अगर आपका पेट साफ़ है तो आपकी दूसरी बीमारियां अपने आप ही ठीक हो जाएंगी। और ये बीमारियां आई कहाँ से? ये हमने जो विदेशी सभ्यता या विदेशी संस्कृति को अपनाना शुरू कर दिया, जैसे इंग्लैंड अमेरिका में जो खान पान है, जो पहनावा है या जो संगीत है या जो भी चीज़ें वहाँ पर होती हैं, हमने उसको अपने जीवन में उतारना शुरू कर दिया, ये सोचकर कि हम ऐसा करेंगे तो आधुनिक हो जाएंगे। उसने हमें और ज़्यादा बीमार कर दिया। हमारे शरीर की, हमारे देश की जो तासीर है, जो हवा पानी है, जो वातावरण है, जो वायुमंडल है, वो इंग्लैंड और अमेरिका जैसे पश्चिमी देशों से थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा भिन्न है। तो वहाँ जो खान पान होगा वो वहाँ की जलवायु के हिसाब से होगा और हमारे देश का खान पान है वो हमारे देश की जलवायु के हिसाब से होना चाहिए। और यही कारण है कि जब हम अपने देश की जलवायु में वहाँ का खान पान अपनाते हैं तो जो बीमारियाँ आना है वो लाजमी है।
क्योंकि वहाँ के देश ठंडे होते हैं तो वहाँ पर आप शराब पीना आपके लिए कंपलसरी है। हम अपने देश में अगर हम शराब पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, चाय जैसे गर्म पेय पदार्थ पीते हैं, तो हमारा देश तो पहले से ही गर्म है, यहाँ का वातावरण पहले से ही गर्म है, तो हम अपने शरीर का सत्यानाश ही करने वाले हैं। इस तरह की छोटी छोटी अनेकों बातें हैं जो अगर आप ढूंढना शुरू करेंगे तो आपको स्वतः ही ये चीज़ें मिल जाएंगी। और हमारे देश के लोगों के साथ ऐसा क्यों हो गया, ये चीज़ समझना काफ़ी ज़रूरी है। जिस देश भारत में Ayurveda के अनेकों ग्रंथ लिखे गए, जहाँ पर आपको ये सिखाया गया कि आप चिकित्सा से पहले ऐसा कौन सा काम करें जिससे आप बीमार ही ना पड़ें, उस देश में इतने लोग बीमार और एक एक व्यक्ति में पचास पचास बीमारियाँ, ये कैसे संभव हो गया? ये मैंने आपको बताया, कारण सिर्फ एक ही था, हमने अंधानुकरण में पश्चिमी सभ्यता को अपना लिया। तो Ayurveda के जो ग्रंथ हैं उन सभी ग्रंथों में अगर आप पुस्तकें पढ़ना शुरू करेंगे तो बहुत सारे ग्रंथ हैं, जैसे चरक संहिता है, जैसे सुश्रुत संहिता है, इस तरह के हमारे Ayurveda में तमाम ग्रंथ तमाम ग्रंथ भरे पड़े हैं। लेकिन अभी तक हमने जो अध्ययन किया, जो राजीव भाई ने बताया, Ashtang hridyam नाम का एक ग्रंथ है जो महर्षि वाग्भट जी द्वारा लिखा गया है, उसको जब हमने अध्ययन किया तो उसमें पाया गया कि वो सच में काफ़ी आसान और सरल है। इसके अलावा भी हमने दूसरे ग्रंथों का अध्ययन करने की कोशिश की, लेकिन उसकी जो तुलना करें तो तुल उस तुलनात्मक अध्ययन में हमने पाया कि जो वाग्भट्ट संहिता या कहें कि ये आपका Ashtang hridyam या अष्टांग संग्रह नाम का जो ग्रंथ है, ये बाकी तुलना में काफ़ी सरल है। इसमें 2000 से अधिक सूत्र दिए गए हैं जो आपको ये सिखाएंगे कि आप कैसे बीमार ना पड़ें। इनमें जो बताए गए नियम हैं उनका अगर आपने पालन कर लिया तो आप ये मान के चलिए कि 80% बीमारियां आपके शरीर में आएंगी नहीं। और 2000 सूत्र का पालन कर पाना आज के समय में, आधुनिक युग में, जहां लोग जॉब भी करते हैं, बिजनेस भी करते हैं, दूसरे काम भी करते हैं, उनके लिए थोड़ा संभव नहीं लगता। तो इसलिए राजीव भाई ने अपने व्याख्यान में भी बताया है कि उन्होंने कुछ 50 सूत्र निकालकर अलग करके उनको सेपरेट कर दिया है कि जो अगर आप अपने जीवन में उतार लेते हैं तो मान के चलिए 80 से 85% बीमारियां आपके शरीर में आएंगी नहीं। और उन 50 सूत्रों को उन्होंने अपने व्याख्यान में बताया है। हमने, हमारी टीम ने उन सभी 50 सूत्रों को संकलित करके एक पुस्तक तैयार कर दी। उस पुस्तक का नाम है rogi swayam chikitsak. अगर आपने अभी तक ये पुस्तक नहीं पढ़ी है तो मेरे ख्याल से आपको ये पुस्तक पढ़नी चाहिए। ये पुस्तक आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि चिकित्सा एक ऐसा विषय है जो हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। स्वास्थ्य हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। कहा जाता है ना, हेल्थ इज़ वेल्थ. अगर स्वास्थ्य है तो आपके पास पूरी संपत्ति है, मान लीजिए। तो स्वास्थ्य के लिए आप थोड़ा सा पैसा खर्च कीजिए, ये पुस्तक आप मंगाइए, इसको पढ़िए। इसमें 50 सूत्र दिए गए हैं जो आपको बताएंगे कि आप कैसे बीमारियों से बच सकते हैं। साथ ही इस पुस्तक में एक दूसरा भाग भी है जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि मान लीजिए फिर भी अगर कोई बीमारी आपके शरीर में आ जाती है तो किस तरह से आप घरेलू तरीकों से उनकी चिकित्सा कर सकते हैं। इस पुस्तक में कुछ अन्य अनुभूत प्रयोग भी दिए गए हैं जो हमारे वैद्यों की टीम ने निःशुल्क चिकित्सा शिविरों में अपने जो पेशेंट पर प्रयोग किए और वो 100% कारगर निकले। वो सभी अनुभूत प्रयोग भी इस पुस्तक में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप मूल पुस्तक इसकी पढ़ सकते हैं जो Ashtang hridyam के नाम से है तो बहुत अच्छी बात है। अगर उसका ट्रांसलेशन आपको मिल जाता है, किसी अच्छे ट्रांसलेटर के द्वारा ट्रांसलेट की हुई पुस्तक आपको मिल जाती है तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप ये 2000 सूत्र नहीं पढ़ सकते हैं तो उनके लिए हमारी ये पुस्तक है rogi swayam chikitsak, उसको आप मंगवा लीजिए, उसको आप पढ़िए और जो आपका अनुभव हो वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये जानकारी दूसरे लोगों तक भी पहुँचनी चाहिए या उनके काम की हो सकती है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।